गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों आपकी बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखकर हमने रसायन विज्ञान में एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर जो जैव अणु के नाम से है, उसमें कल कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया था। आज हम उस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और उसमें वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपकी बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछे गए हैं। तो बच्चों इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि लिपिड क्या है और लिपिड के मुख्य स्रोत क्या हैं, लिपिड का वर्गीकरण और लिपिड के कौन से महत्वपूर्ण कार्य हैं। तो बच्चों ये क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा में चौदह में, सोलह में, अठारह में, उन्नीस में और बीस में, इतने सालों में पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। तो बच्चों वे वसा और तेल जो जंतुओं और वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं उन्हें हम लिपिड कहते हैं। हमारे जितनी भी तेल हो गई, घी हो गए, ये सब क्या है? ये सब बच्चों लिपिड होते हैं। और ये लिपिड जो होते हैं वो जल में अविलेय या अघुलनशील होते हैं। और लिपिड के मुख्य स्रोत के रूप में अभी हमने बताया तेल होता है, चाहे वो वनस्पति तेल हो, चाहे सरसों का तेल हो, चाहे वो घी हो या मोम हो, कोलेस्ट्रॉल हो और वसा में घुलनशील विटामिन, ये सब क्या है बच्चों? ये सब लिपिड के मुख्य स्रोत हैं। इसके बाद हम देखेंगे बच्चों लिपिड का वर्गीकरण। तो लिपिड दो टाइप का होता है, एक सरल लिपिड, सरल लिपिड और दूसरा क्या होता है संयुक्त, संयुक्त लिपिड, और तीसरा होता है बच्चों व्युत्पन्न, व्युत्पन्न लिपिड। सरल लिपिड में बच्चों आता है सामान्य, सामान्य लिपिड, सामान्य लिपिड जिसमें आता है हमारा तेल हो गया, सरसों का तेल हो गया, तिल का तेल हो गया, सूरजमुखी का तेल हो गया। तो इसमें सामान्य लिपिड में क्या आते हैं? सारे हमारे तेल आते हैं बच्चों, चाहे वो सरसों का तेल हो, चाहे वो तिल का तेल हो, चाहे वो सूरजमुखी का तेल हो, चाहे वो जैतून का तेल हो, वो सब क्या है? सामान्य लिपिड है। दूसरा क्या होता है, इसके टाइप प्राकृतिक मोम होते हैं। प्राकृतिक मोम के अंतर्गत सुबेरिन आता है बच्चों, सुबेरिन और लैनोलिन, लैनोलिन, ये सब क्या है? ये सब प्राकृतिक मोम है जो सरल लिपिड के अंतर्गत आते हैं।
दूसरा क्या है बच्चों? संयुक्त लिपिड। संयुक्त लिपिड में क्या होता है? फास्फोलिपिड होता है, फास्फोलिपिड होता है। और संयुक्त लिपिड में एक लिपिड होता है जिसको स्फिंगोलिपिड्स कहते हैं। तो फास्फोलिपिड में आता है बच्चों सिफेलिन, सिफेलिन। और स्फिंगोलिपिड्स में आता है बच्चों स्फिंगोमाइलिन, स्फिंगोमाइलिन ये स्फिंगोलिपिड्स में आता है। और व्युत्पन्न लिपिड में आता है हमारे टर्पिन, टर्पिन। इसके एग्जाम्पल में आता है बच्चों कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल। और जितने भी हार्मोन होते हैं ये सब क्या है? ये सब व्युत्पन्न लिपिड के एग्जाम्पल हैं। तो बच्चों इस तरीके से आपने देखा कि वे वसा और तेल जो हमें जंतुओं और वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं उन्हें हम लिपिड कहते हैं। ये जल में अविलेय या अघुलनशील होते हैं। और लिपिड तीन टाइप के होते हैं, सरल लिपिड होते हैं, संयुक्त लिपिड होते हैं, व्युत्पन्न लिपिड होते हैं। आपने सभी का एग्जाम्पल देख लिया है। लिपिड के काम क्या होते हैं बच्चों? ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की जब कमी हो जाती है हमारे शरीर में, कहने का मतलब यह है कि कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जब हमारे शरीर में यूज हो जाते हैं तो ये हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का काम करता है। दूसरा काम ये करता है, ये हमारे शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है लिपिड। इसके बाद हम पढ़ेंगे बच्चों इन्यूलिन से फ्रक्टोज को प्राप्त करना। इसको इन्यूलिन से आप फ्रक्टोज कैसे प्राप्त करोगे? तो ये क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा में सत्रह, अठारह और बीस में पूछा गया है। इनुलिन होता क्या है बच्चों? इनुलिन जो होता है वो डहेलिया नामक एक पौधा है, उसकी गांठों से प्राप्त होता है। इनुलिन एक तरीके का स्टार्च होता है बच्चों, और ये मिलता किससे है? डहेलिया पौधों की गांठों से मिलता है। इनुलिन की जब हम रिएक्शन कराते हैं बच्चों तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जल अपघटित करते हैं तो हमें फ्रक्टोज मिलता है। तो इनुलिन का फार्मूला होता है बच्चों C six H ten O five का होल एन। चूंकि अभी हमने बोला इनुलिन क्या है, एक तरीके का स्टार्च है, स्टार्च है, तो इसका फार्मूला ये होता है C six H ten O five का होल एन। इसको जब हम बच्चों जल के साथ अपघटित करते हैं in presence of dilute H two S O four, तो हमें क्या मिलता है बच्चों, C six H twelve O six हमको क्या मिल जाता है, हमको फ्रक्टोज मिल जाता है। तो बच्चों इनुलिन क्या है, इनुलिन हमारा कहने का मतलब है बच्चों ये एक तरीके का स्टार्च है, ये डहेलिया पौधे की गांठों से मिलता है। इसको जल अपघटित करने पर क्या मिलता है, फ्रक्टोज मिलता है। लेकिन प्रेजेंस किसकी होनी चाहिए बच्चों, प्रेजेंस होनी चाहिए dilute H two S O four की, तभी ये क्या होगा, जल अपघटित होके फ्रक्टोज बनाएगा। के बाद बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है टोलेन अभिकर्मक के साथ ग्लूकोज की अभिक्रिया। तो बच्चों ग्लूकोज को टोलेन अभिकर्मक क्या करता है, सिल्वर दर्पण या सिल्वर के काले अवक्षेप में अपचयित कर देता है। इसको हम रिएक्शन के द्वारा आपको बताते हैं। ग्लूकोज का formula C H O C H O H का होल फोर, इसको हमने पिछले लेक्चर में अच्छे से एक्सप्लेन किया था। C H two O H, इसको हम किससे, टोलेन अभिकर्मक के साथ, ए जी टू ओ ए क्या है, ये बच्चों एक टोलेन अभिकर्मक है अभिकर्मक है। इसके साथ रिएक्शन कराने पर ये टोलेन अभिकर्मक इसको अपचयित कर देता है और क्या बनाता है, इसको अपचयित करके बनाता है ग्लूकोनिक अम्ल, ग्लूकोनिक अम्ल और क्या बनाता है, और सिल्वर का सिल्वर का प्रेसिपिटेट देता है जो ब्लैक कलर का होता है। तो बच्चों आप लोग इसको याद रखिएगा, टोलेन अभिकर्मक क्या होता है, ए जी टू ओ होता है। इसकी ग्लूकोज से अभिक्रिया कराने पर ग्लूकोनिक एसिड बनता है और सिल्वर का प्रेसिपिटेट मिल जाता है जो ब्लैक कलर का होता है। अगर यही बच्चों ये बोलता कि ग्लूकोज की फेहलिंग अभिकर्मक या फेहलिंग विलियन के साथ अभिक्रिया कराओ, अगर यहाँ फेहलिंग विलियन होता तो ए जी टू ओ की जगह क्या हो जाता, सी you two O. ये क्या है, ये फेहलिंग फेहलिंग विलियन है बच्चों, इसको हमने पिछले लेक्चर में बनाया था। अगर ग्लूकोज फेहलिंग विलियन जो सी you two O है उसके साथ रिएक्शन करेगा तो ग्लूकोनिक एसिड बनेगा और क्यूप्रस ऑक्साइड का लाल कलर का प्रेसिपिटेट हमको मिलेगा। तो बच्चों जो ग्लूकोज है जब वो टोलेन अभिकर्मक ए जी टू ओ के साथ रिएक्शन करता है तो ये इसको किसमें अपचयित करता है, ग्लूकोनिक एसिड और सिल्वर का ब्लैक कलर का प्रेसिपिटेट देता है। अगर यही ग्लूकोज की Fehling Williams C U two O के साथ रिएक्शन कराएंगे तो हमको ग्लूकोनिक एसिड बनेगा और हमको क्या मिलेगा, क्यूप्रस ऑक्साइड का रेड कलर का प्रेसिपिटेट मिलेगा। तो बच्चों ये दोनों में अंतर है, इसमें फेहलिंग विलियन के साथ लाल कलर का प्रेसिपिटेट मिलता है और टोलेन अभिकर्मक के साथ हमको ब्लैक कलर का प्रेसिपिटेट मिलता है। अब हम देख लेते हैं बच्चों न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर क्या है। इसको वैसे हमने पिछले लेक्चर में बताया था जब हम डी एन ए और आर एन ए के बारे में बता रहे थे, लेकिन उस टाइम हमने ये क्लियर नहीं किया था न्यूक्लियोसाइड किसे कहते हैं और न्यूक्लियोटाइड किसे कहते हैं। तो बच्चों न्यूक्लियोसाइड में कितने दो घटक होते हैं, इसमें पेंटोज शुगर होता है, पेंटोज शुगर होता है या पेंटोज शर्करा, और एक नाइट्रोजिनस नाइट्रोजिनस बेस होता है। ये मिलके दोनों क्या बनाते हैं, न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड। अगर आर एन ए है तो यहाँ कौन सी शुगर होगी, राइबोस शुगर, अगर आर एन ए है। अगर यहाँ डी एन ए है बच्चों तो यहाँ कौन सी शुगर मिलेगी, यहाँ deoxyribose sugar, deoxyribose sugar. और नाइट्रोजिनस बेस सारे सेम होते हैं, बस पिरिमिडीन पायरिमिडीन में जो डी एन ए होता है उसमें थाइमीन होता है, थाइमीन होता है। और आर एन ए में क्या होता है बच्चों, आर एन ए में यूरेसिल होता है। बाकी सारे नाइट्रोजनस बेस डी एन ए और आर एन ए में सेम होते हैं। तो बच्चों आपने देखा न्यूक्लियोसाइड में दो घटक होते हैं, पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस, लेकिन जो न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड होता है इसमें तीन घटक होते हैं। इसमें एक और जुड़ जाता है फॉस्फोरिक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड। बाकी दो सेम रहते हैं, पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस सेम होते हैं। तो इसमें डिफर क्या करता है, इसमें फॉस्फोरिक एसिड और ऐड हो जाता है और ये तीनों मिलकर क्या बनाते हैं, न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड। तो बच्चों न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड में ये डिफरेंस है। इसके बाद हम देख लेते हैं कि ग्लूकोज से कैसे ग्लूकोसाजोन का निर्माण होता है।
ये तीनों रिएक्शन जो हैं बच्चों आपकी बोर्ड परीक्षा में अट्ठारह में, उन्नीस में, इक्कीस में पूछी गई हैं। तो बच्चों ग्लूकोज से ग्लूकोसाजोन का निर्माण कैसे होता है? ग्लूकोज को एसिटिक अम्ल में फेनिल हाइड्राजीन के आधिक्य के साथ गर्म करने पर ग्लूकोसाजोन बनता है। इसको हम आपको रिएक्शन के द्वारा दिखाते हैं कि कैसे ग्लूकोसाजोन बनता है। ग्लूकोज का formula C H O C H O H का whole four C H two O H होता है, या हम कह सकते हैं ये C H double bond O C H O H C H O H का whole thrice C H two O H. इसको हम क्या करेंगे, इसको हम बच्चों फिनाइल फिनाइल हाइड्राजीन, ये क्या है, ये फिनाइल हाइड्राजीन है, इसके साथ जब गर्म करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? तो बच्चों इसका जो H होता है, इसका H इसके O को लेके अलग हो जाएगा। इसमें हम इसके तीन मोल लेंगे बच्चों, तो हमें क्या मिलेगा, C H double bond, अभी हमने बताया इसका ये H O को लेके अलग हो जाएगा, तो क्या बनेगा, N N H C six H five. इसी तरीके से नीचे बनेगा N N H C six H five C H O H का whole thrice C H two O H. ये क्या है बच्चों, ये ग्लूकोसा जोन है। और इसमें क्या निकलेगा बच्चों, और इसमें निकलेगा दो मॉलिक्यूल वाटर के, एक वाटर का मॉलिक्यूल इससे निकलेगा, एक वाटर का मॉलिक्यूल इससे निकलेगा। ये जो H है इसका H two ये ऐसे लेके निकल जाएगा वाटर। इसी तरीके से ये H two इधर से A को लेके निकल जाएगा, तो इसमें दो मॉलिक्यूल वाटर के निकल जाएंगे। और क्या बनेगा, और एक मॉलिक्यूल बनेगा इसमें बच्चों अमोनिया का, और दूसरा मॉलिक्यूल बनेगा C six H five N H two का, क्योंकि हमने यहाँ तीन मॉलिक्यूल लिया फिनाइल हाइड्राजीन का, क्योंकि हम फिनाइल हाइड्राजीन के आधिक्य के साथ जब गर्म करेंगे इसको तभी हमें ग्लूकोसाजोन मिलेगा। दूसरी रिएक्शन है बच्चों ग्लूकोज से ग्लूकोनिक अम्ल का निर्माण। तो बच्चों जब ग्लूकोज को ब्रोमीन जल या आयोडीन के क्षारीय विलयन के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये ग्लूकोज को ग्लूकोनिक अम्ल में ऑक्सीकृत कर देता है। इसको हम रिएक्शन के द्वारा दिखाते हैं आपको कि C H O C H O H का whole four C H two O H. इसमें हमने क्या बताया कि ब्रोमीन जल ब्रोमीन जल इसके साथ क्या करेंगे, रिएक्शन कराएंगे तो ये इसको ऑक्सीडाइज कर देगा किसमें, ग्लूकोनिक ग्लूकोनिक एसिड में। तो ये क्या बना देता है, ग्लूकोनिक एसिड। हमारी अगली रिएक्शन है बच्चों ग्लूकोज से सार्बिटॉल का निर्माण। तो बच्चों सोडियम अमलगम या सोडियम बोरोहाइड्रोक्साइड आदि अपचायक जो होते हैं वो ग्लूकोज को सॉर्बिटॉल में अपचयित कर देते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं सॉर्बिटॉल कैसे बन जाता है। ये ग्लूकोज है बच्चों, ये ग्लूकोज है, इसके हम रिएक्शन कराते हैं किससे, सोडियम अमलगम के साथ। ये इसको किस में अपचयित करता है, सॉर्बिटॉल में। तो ये क्या बनाएगा, C H two O H C H O H का whole four C H two O H. ये बच्चों इसने इसको अपचयित कर दिया है कार्बोनिल ग्रुप को और क्या बना दिया है, सॉर्बिटॉल सॉर्बिटॉल। तो इस तरीके से बच्चों ग्लूकोज से सॉर्बिटॉल का निर्माण हो जाता है। तो इस तरीके से बच्चों आज हमने जैव अणु में जितने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी बोर्ड परीक्षा में कई बार पूछे गए थे उनको सॉल्व कर लिया है। यदि इस चैप्टर में बच्चों आपको लगता है कोई क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है जो डिस्कस नहीं किया गया है, आप उसको कमेंट सेक्शन में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।